सभी किसान साथियों को मेरा नमस्कार। साथियों, आज हम बताते हैं आपको कि टमाटर के अंदर Orobanche जिसको बोलते हैं आप, रूखड़ी, मरगोजी आप कह सकते हो, वो किस प्रकार से आपकी फसल को नुकसान करती है, वो थोड़ा सा हम आज आपको बताना चाहेंगे कि टमाटर के अंदर कितना कुछ प्रभावित होता है आपका एरिया, आपकी फसल रूखड़ी की वजह से। ये देखिएगा आप, ये मरगोजी है, ये मरगोजी है, ये देखिएगा, ये जो निकल रही है आपकी, ये देखिएगा आप, ये एक इस प्रकार का सिस्टम बनाती है कि ये जड़ों को, ये पैरासाइट है, ये जड़ों को बिल्कुल इस प्रकार से बोच देती है और बिल्कुल ही आपको ब्लॉक कर देती है, जिससे कि पौधा आपका खुराक वगैरह नहीं उठा पाता। ये देखिएगा, ये देखिएगा आप, ये मरगोजी है, रूखड़ी जिसको हम बोलते हैं टमाटर के पौधों में, और बनी बनाई फसल को काफ़ी नुकसान करती है ये। जैसे ही दिन का टेम्परेचर राइज होता है, ये भारी मात्रा में बढ़नी शुरू हो जाती है। सरसों, टमाटर, इन चीज़ों को बहुत प्रभावित करती है ये, देखिएगा आप। तो साथियों, इस स्टेज के ऊपर वैसे इसका कोई समाधान नहीं है, क्योंकि कुछ ट्रायल्स सल्फोसल्फ्यूरोन दवाई के ज़रूर लगाए गए थे, जिसकी वजह से 70 परसेंट तक कंट्रोल देखने को मिला था, लेकिन वो भी टमाटर में फूल आने की अवस्था से पहले उसका स्प्रे किया जाता है सल्फोसल्फ्यूरोन का, जिससे कि ये काफ़ी हद तक रूखड़ी में कंट्रोल आपका हो जाता है। लेकिन जब पूरी फ्लावरिंग पे हो, पूरा फल आपका जब पौधे ने उठाया हुआ हो, उस दौरान पे आप हर्बिसाइड का स्प्रे ना करें तो अच्छा है। और बल्कि हर्बिसाइड से तो जितना बचे आप उतना आपके लिए अच्छा है, क्योंकि ज़मीनों को बहुत ही खतरनाक तरीके से प्रभावित करता है हर्बिसाइड। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।